Good evening everyone, welcome to civil services study. Practice set number 549 पर आ जाइए UPPCS के लिए और प्रैक्टिस करेंगे इसमें हम Biology के प्रश्नों पर, यानी जनरल Science। 18 से 23 प्रश्न तक पूछे जाते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। प्लेलिस्ट इस टेस्ट सीरीज़ की बना रखी है, वहाँ पर आप टेस्ट नंबर 1 से लेकर 549 तक पहुँच सकते हो और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दे रखा है। तो क्वेश्चन नंबर 1 पर आ जाइए। जब रक्त में ऑक्सीजन की सांद्रता में कमी आती है तो सांस की गति अपनी बताइए, बढ़ेगी घटेगी परिवर्तित नहीं होगी, पहले घटेगी फिर बढ़ेगी। जब ब्लड में ऑक्सीजन की सांद्रता में कमी आती है तो जो आपके फेफड़े हैं वो ऑक्सीजन को खींचेंगे, ठीक है, मतलब बार बार जो है मन करेगा कि हम तेज़ तेज़ सांस लें, तो श्वास की गति जो है वो बढ़ जाएगी। तो रक्त में ऑक्सीजन की सांद्रता में कमी आने से जो है सांस की गति बढ़ जाती है, बढ़ोतरी होगी। क्वेश्चन नंबर 2 पर आ जाइए। कार्बन मोनोऑक्साइड विषाक्तता निम्नलिखित में से किसको मुख्यतः प्रभावित करती है? पाचन क्रिया को, लिवर की कार्य करने की क्षमता, किडनी की कार्य करने की क्षमता या रक्त की ऑक्सीजन को वहन करने की क्षमता। यही ब्लड को ऑक्सीजन की वहन करने की क्षमता को डी। तो देखिए कार्बन मोनोऑक्साइड यानी सीओ रक्त के हीमोग्लोबिन से जुड़कर कार्बोक्सी हीमोग्लोबिन का निर्माण करती है। यह एक ग्रीन हाउस गैस नहीं है लेकिन वायु प्रदूषक है, ठीक है। इससे रक्त में ऑक्सीजन परिवहन की क्षमता में कमी आ जाती है क्योंकि ये हमारे रुधिर के साथ घुलकर कार्बोक्सी हीमोग्लोबिन का निर्माण करती है, जो एक विषाक्त पदार्थ है हमारी बॉडी के लिए। क्वेश्चन नंबर 3 पर आ जाइए। श्वसन में ऊर्जा उत्पादित होती है एडीपी के रूप में, एटीपी के रूप में, एनएडीपी के रूप में या फिर कार्बन डाइऑक्साइड के रूप में। श्वसन में ऊर्जा उत्पादित होती है एटीपी के रूप में, ATP adenosine triphosphate, option number B. तो देखिए कोशिकाओं में ऊर्जा उत्पादन के लिए अपचयी अभिक्रियाओं को सम्मिलित रूप से कोशिकीय श्वसन कहते हैं। इस क्रिया के फलस्वरूप ऊर्जा जो है एटीपी के रूप में, एडेनोसिन ट्राइफॉस्फेट के रूप में जो है उत्पादित होती है। चलिए क्वेश्चन नंबर 2 पर आ जाइए। मानव शरीर का कौन सा भाग शरीर के ताप को नियंत्रित रखता है? इनमें से हृदय, फेफड़ा, यकृत, वृक्क। हाइपोथैलेमस हो जाता होता तो चल जाता, लेकिन यहाँ कुछ ऑप्शन दूसरे ही हैं। बताइए कौन कर सकता है शरीर के ताप को नियंत्रित, फेफड़े या यकृत या वृक्क या हृदय? हृदय नहीं करता और यकृत भी नहीं करता, वृक्क यानी किडनी भी नहीं करता, फेफड़े करते हैं, ठीक है। इंग्लिश में इनको बोलते हैं हार्ट, लंग्स, लिवर और किडनी। बी है इसका आंसर।
तो देखिए, फेफड़ा यानी लंग्स एक प्रमुख श्वसन अंग है जो शरीर के ताप को नियंत्रित रखता है। श्वसन क्रिया के दौरान शरीर के ऊतकों में भोज्य पदार्थ ऑक्सीकरण से जहां एक और ऊर्जा उत्पन्न होती है, वहीं दूसरी ओर जलवाष्प तथा गैस का शरीर से उच्च श्वसन द्वारा निष्कासन होता है, मतलब शरीर से बाहर निकलता है, जिसके परिणाम स्वरूप शरीर का ताप भी जो है वो नियंत्रित रहता है। क्वेश्चन नंबर फाइव पर आ जाइए। निम्नलिखित में से किस प्राकृतिक पदार्थ में लोह विद्यमान होता है? किस में विद्यमान होता है लोह, बताइए। क्लोरोफिल या मायोग्लोबिन? प्राकृतिक पदार्थ की बात हो रही है, मायोग्लोबिन में। तो मायोग्लोबिन लगभग सभी स्तनधारियों यानी मैमल, सामान्यतः कशेरुकी प्राणियों के पेशीय ऊतकों में पाया जाने वाला एक प्रोटीन है और लोह इसका आवश्यक घटक है मायोग्लोबिन का। कशेरुकी बोलते हैं वर्टिब्रेट को, ठीक है, ऊतक को टिश्यू बोलते हैं। नंबर सिक्स पर आ जाइए। निम्नलिखित में से किस प्राणी के जीव द्रव्य में, जीव द्रव्य बोलते हैं प्रोटोप्लाज्म इंग्लिश में, हीमोग्लोबिन का विलय हो जाता है? बताइए किस प्राणी के प्रोटोप्लाज्म में हीमोग्लोबिन का विलय हो जाता है इनमें से? वही जिसको कहा जाता है किसानों का मित्र यानी केंचुआ। केंचुए का बॉटनिकल जीव वैज्ञानिक नाम क्या है? फेरिटिमा पोस्थुमा। तो केंचुआ जो है एक एनालिड प्राणी है जिसमें हीमोग्लोबिन प्लाज्मा में घुला होता है, जबकि अन्य कशेरुकियों में दूसरे जो वर्टिब्रेट हैं यह प्रोटीन यानी हीमोग्लोबिन लाल रुधिर कणिकाओं में पाया जाता है। ठीक है, हमारे शरीर में कहाँ होगा ये? हीमोग्लोबिन में। क्वेश्चन नंबर सेवन पर आ जाइए। हीमोग्लोबिन के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा स्टेटमेंट गलत है? लाल रंग का होता है हीमोग्लोबिन, यह फेफड़ों से कोशिकाओं तक ऑक्सीजन का वाहक होता है। अम्लीय होता है, यह ऊतकों से फेफड़ों तक कार्बन डाइऑक्साइड को पहुंचाता है। बिल्कुल, हीमोग्लोबिन जो हमारे टिश्यू हैं, टिश्यू से लंग्स तक सी ओ टू को पहुंचाता है। और अम्लीय नहीं होता है, क्षारीय होता है। ठीक है, लाल रंग का होता है, फेफड़ों से कोशिकाओं तक ऑक्सीजन का वाहक होता है। अम्लीय प्रकृति नहीं होती, इसकी होती है क्षारीय प्रकृति। तो देखिए हीमोग्लोबिन का जो पीएच है वो 7.1 से 7.4 के मध्य होता है, अर्थात हीमोग्लोबिन क्षारीय होता है, अम्लीय नहीं। जो सात से नीचे है वो ठीक है पदार्थ अम्लीय होता जाता है, सात के ऊपर क्षारीय होता जाता है, सेवन पर रहता है उदासीन। क्वेश्चन नंबर एट पर आ जाइए। हमारे शरीर में रक्त का दाब होता है वायुमंडलीय दाब से अधिक, वायुमंडलीय दाब से कम, अधिक, वायुमंडलीय दाब के बराबर, या इनमें से कोई नहीं। हमारे शरीर में जो दाब होता है, रक्त का दाब, रुधिर का दाब, वो वायुमंडलीय दाब से अधिक होता है। ठीक है, तो हमारे शरीर में रक्त का दाब जो है वायुमंडलीय दाब से अधिक होता है, याद रखिएगा ये। क्वेश्चन नंबर नाइन पर आ जाइए। शरीर में निम्न में से कौन सा संक्रमण हमारी रक्षा करता है? कौन सा संक्रमण से हमारी रक्षा करता है? ठीक है, आरबीसी, डब्ल्यूबीसी, ब्लड प्लाज्मा या हीमोग्लोबिन।
ये है डब्ल्यूबीसी यानी वाइट ब्लड कॉर्पसल्स, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी, श्वेत रुधिर कणिकाएँ। तो श्वेत रुधिर कणिकाएँ यानी डब्ल्यूबीसी विशेष रूप से, ठीक है, रुधिर कणिकाएँ होती हैं जो कि शरीर के किसी रोग से संक्रमित होने पर उस विशेष संक्रमित स्थल पर पहुंचकर हानिकारक जीवाणु हो या विषाणु हो, ठीक है, इत्यादि का भक्षण करके शरीर को संक्रमण से सुरक्षा प्रदान करती हैं। इसके अलावा ये शरीर के प्रतिरक्षण, एलर्जी और अति संवेदनशीलता की स्थिति में भी महत्वपूर्ण कार्य करती हैं। बड़ी इंपॉर्टेंट है डब्ल्यूबीसी। दसवां प्रश्न है, रुधिर के प्लाज्मा में निम्नलिखित में से किसके द्वारा एंटीबॉडी निर्मित होती है? मोनोसाइट, लिम्फोसाइट, न्यूट्रोफिल, किसके द्वारा? लिम्फोसाइट के द्वारा, ठीक है, बी। तो रुधिर के प्लाज्मा में लिम्फोसाइट्स द्वारा एंटीबॉडी प्रोटीन्स जो है वो निर्मित होती है। लिम्फोसाइट्स गश्ती सेना की भांति समस्त शरीर में घूमती रहती है तथा सुरक्षा तंत्र के सारे भागों के बीच सामंजस्य स्थापित करती है। यह प्रायः रक्त के संचलन में भी सहायक होते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह पर आ जाइए। डब्ल्यूबीसी का बनना तथा आरबीसी का विनाश होता है कहाँ पर? डब्ल्यूबीसी बनती है स्प्लीन या प्लीहा में, ठीक है, बहुत पूछते हैं इस प्रश्न को कि आरबीसी का कब्रिस्तान कहाँ पर होता है शरीर में? वो होता है स्पी स्प्लीन या प्लीहा में। तो देखिए, शरीर में लाल रक्त कणिकाओं का जीवन काल होता है लगभग 120 दिन का। इसके बाद स्प्लीन या प्लीहा में इनका विनाश हो जाता है। लिम्फोसाइट्स तथा न्यूट्रोफिल्स श्वेत रक्त कणिकाओं के दो प्रकार हैं, ठीक है, यानी डब्ल्यूबीसी के। लिम्फोसाइट्स का निर्माण प्लीहा में होता है यानी स्प्लीन में, और कहाँ होता है? लसिका ग्रंथि में होता है तथा थाइमस ग्रंथि यानी थाइमस ग्लैंड में होता है। कहाँ कहाँ बन रही है लिम्फोसाइट्स? लसिका ग्रंथि में बन रही है, स्प्लीन या प्लीहा में बन रही है और थाइमस ग्लैंड में बन रही है। जो न्यूट्रोफिल है उसका निर्माण होता है अस्थि मज्जा में, अस्थि मज्जा को बोलते हैं बोन मैरो। क्वेश्चन नंबर बारह पर आ जाइए। रक्त का थक्का बनने में फाइब्रिनोजन को फाइब्रिन के परिवर्तन में भाग लेने वाला एंजाइम है कौन सा? कौन सा है? पेप्सिन तो हो नहीं सकता, पेप्सिन एक प्रोटीन पाचक एंजाइम है, यह है thrombin, thrombin option number C. तो रक्त का थक्का बनाने की प्रक्रिया एक जटिल रासायनिक प्रक्रिया होती है जिससे तीन चरणों में बांटा गया है। इसका जो अंतिम चरण है, अंतिम चरण में थ्रोम्बिन एक एंजाइम की भांति कार्य करके प्लाज्मा की घुलनशील फाइब्रिनोजन प्रोटीन के फाइब्रिन नामक अघुलनशील प्रोटीन अणुओं के संश्लेषण को प्रेरित करता है। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टीन पर आ जाइए। जब वृक्क यानी किडनी काम करना बंद कर देती है तो निम्नलिखित में से कौन सा पदार्थ उसमें जमा हो जाता है?
शरीर में वसा, बताइए, शरीर में प्रोटीन, शरीर में शर्करा, शरीर में नत्रजनन अपशिष्ट पदार्थ, ये शरीर में नत्रजनन अपशिष्ट पदार्थ जमा हो जाते हैं। किडनी इनको बाहर निकालने का काम करती है। ये कौन कौन से हैं नत्रजनन अपशिष्ट पदार्थ? जैसे यूरिया हो गया, यूरिक एसिड हो गया, ये सब ये जमा नहीं होने चाहिए शरीर में, ठीक है, बाहर निकलते रहने चाहिए। तो शरीर में उपापचय यानी मेटाबॉलिज्म के दौरान ऐसे पदार्थ बनते हैं जो शरीर के लिए हानिकारक होते हैं, जिनका शरीर से बाहर निकाल जाना ही ठीक है, ठीक है, शरीर के लिए अच्छा होता है। इनको बोलते हैं नत्रजनन अपशिष्ट पदार्थ, जैसे कि अमोनिया हो गया, यूरिया हो गया, यूरिक एसिड हो गया, ठीक है। देखिए वृक्क जो होती है, अपनी किडनी जो होती है, अति सूक्ष्म निस्संदन मतलब अल्ट्रा फिल्ट्रेशन की क्रिया के द्वारा हमारे शरीर से इन पदार्थों को रुधिर से पहले अलग करती है, फिर मूत्र के रूप में हमारे शरीर से बाहर निकाल देती है। इसलिए किडनी का अच्छे से कार्य करते रहना हमारे शरीर के लिए बहुत ज़रूरी है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन पर आ जाइए। मानव गुर्दे यानी किडनी में बनने वाली जो पथरी होती है, जो स्टोन होती है, वो किसकी बनी होती है? बड़ा पूछा गया है ये प्रश्न बहुत सारे एग्जाम में, अलग अलग समय में, अलग अलग बार। किसकी बनी होती है? वो कैल्शियम ऑक्सलेट के क्रिस्टल होते हैं वो, ठीक है, ये है इसका आंसर। तो मानव गुर्दे यानी किडनी की जो पथरी होती है, स्टोन होती है, वो प्रायः कैल्शियम ऑक्सलेट की बनी होती है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन पर आ जाइए। डायलिसिस किससे संबंधित है? डायलिसिस जो है वो किडनी से ही संबंधित है, यानी वृक्क से। तो डायलिसिस की क्रिया जो है वृक्क यानी किडनी से संबंधित है। इसका उपयोग उस समय किया जाता है जब दोनों किडनी अपना काम करना बंद कर देती है, ठीक है। ये हो गए फिफ्टीन प्रश्न। कुछ पांच प्रश्न और ऐड किए गए हैं, वो है जैव विकास से रिलेटेड, ठीक है। चलिए इस प्रश्न का उत्तर दीजिए। तो नव डार्विनवाद के अनुसार कौन सा कारक जैव विकास के लिए जिम्मेदार है? कौन सा कारक जिम्मेदार है जैव विकास के लिए? उत्परिवर्तनवाद और प्राकृतिक चयन दोनों, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी है इसका आंसर। चलिए क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है, उत्परिवर्तनवाद का प्रतिपादन किसने किया था? ये तो सुना ही होगा प्रश्न आपने, कई बार पूछा गया है। इसको बोलते हैं म्यूटेशन, ठीक है। जीन में अचानक होने वाला परिवर्तन क्या कहलाता है? उत्परिवर्तन। हुआगो डिब्रिज, ठीक है, डिब्रिज का ये। चलिए क्वेश्चन नंबर एटीन पर आ जाइए। प्राकृतिक चयन के बारे में डार्विन की समझ के अनुसार योग्यतम जीव या सदस्य वे हैं। जीव है, जीव, जीव नहीं है, जीव नहीं है। कौन से हैं डार्विन, किनको बोलता है योग्यतम? देखिए, जिनमें वातावरण के अनुसार अनुकूलन की सबसे अधिक क्षमता होती है, जो बहुत सी संतानें उत्पन्न करते हैं परंतु कुछ ही संतानें लैंगिक परिपक्वता तक जीवित रहती हैं, ठीक है, जिनमें विशिष्ट वातावरणीय दशाओं का सामना करने की अधिकतम क्षमता होती है या जिनके वंशज की संख्या अधिकतम होती है। कौन होती हैं योग्यतम जीव या योग्यतम जातियाँ या सदस्य?
देखिए, डार्विन ने इसको जिराफ का उदाहरण देकर समझाया। पहले इसको लेमार्क ने दिया उदाहरण इसका, फिर जो है जिराफ का उदाहरण देकर उस डार्विन, लेमार्क के बाद डार्विन आए, उन्होंने समझाया, ठीक है। तो डार्विन का कहना भी वही था कि जो जिराफ के पूर्वज होते थे, मतलब जो पहले वाले जिराफ होते थे, वो छोटी गर्दन वाले होते थे, छोटे कद के होते थे। लेकिन जब शुष्क ऋतु आती थी, ग्रीष्म ऋतु आती थी, तो ज़मीन की घास जो है वो सूखने लगी, फिर इनको खाने के लिए जो है पेड़ों पर निर्भर होना पड़ा, ठीक है। पेड़ों पर निर्भर होते थे तो पेड़ ऊँचे होते थे, अपनी गर्दन को उचकाते थे, ठीक है, पंजों को उचकाते थे। तो धीरे धीरे इनकी पीढ़ी, आने वाली पीढ़ी में जो है वो लंबे वाले जिराफ आने लगे और फिर कई हज़ार सालों के बाद जो है यह इनका स्थायी लक्षण बन गया, मतलब छोटे से जिराफ बड़े हो गए, ऐसा मानना था डार्विन का। यानी वातावरण के अनुसार जो है इन्होंने अपने आप को ढाला। तो जिनमें वातावरण के अनुसार अनुकूलन की सबसे अधिक क्षमता होती है वही जीव जीवित हुए, ठीक है, बाकी मर गए जो जिराफ ऐसा नहीं कर पाए। तो ए है इसका आंसर, या जिन जिराफ के पूर्वज ऐसा नहीं कर पाए। तो जिनमें वातावरण के अनुसार अनुकूलन की सबसे अधिक क्षमता होती है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन पर आ जाइए। जीवों की अनुवांशिक विभिन्नताओं का मूल स्रोत होता है, क्या होता है? जीवों में अनुवांशिक विभिन्नताएं कैसे आएंगी? हार्मोन्स के प्रभाव से या प्राकृतिक चयन से, उत्परिवर्तन से, लैंगिक जनन से? देखिए, लैंगिक जनन से तो एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में गुण जाएंगे, लेकिन जब तक उत्परिवर्तन नहीं होगा तब तक आनुवांशिक विभिन्नताएं यानी जेनेटिक विभिन्नता आ ही नहीं सकती, ठीक है। तो सी हो जाएगा इसका आंसर, उत्परिवर्तन। बीसवां प्रश्न है, जैव विकास के संदर्भ में सांपों में अंगों का लोप होने को स्पष्ट किया जाता है, बताइए किससे? ये लैमार्क ने एग्जाम्पल देकर समझाया था इसको। उपार्जित लक्षणों की वंशागति से, प्राकृतिक चयन से, बिलों में रहने के प्रति अनुकूलन से या अंगों का उपयोग एवं अनुप्रयोग किए जाने से। यही है ये, अंगों का उपयोग एवं अनुप्रयोग किए जाने से, ठीक है। देखिए, लैमार्क का मानना था कि, लैमार्क की जो रिसर्च थी उनके अनुसार सांपों के पहले पैर हुआ करते थे, ठीक है, लेकिन जब ये घासों में दौड़ते थे, ग्राउंड में भागते थे, तो पैर जो है इनको तीव्र तीव्र गति से दौड़ने में, चलने में जो है रुकावट रुकावट करते थे। धीरे धीरे समय आगे बढ़ने लगा और सांपों ने जो है अपने पैरों का यूज़ करना कम कर दिया, ठीक है, क्योंकि वो घासों में दौड़ने, बिल में घुसने में दिक्कत करते थे। अब यही चीज़ स्थायी हो गई आने वाले सांपों की हज़ार साल के बाद जो है, जो बाद की प्रजाति आई, ठीक है, तो बिना पैरों वाले सांप आने लगे, ठीक है। तो अंगों का उपयोग कम हुआ तो आने वाली पीढ़ी में, सांपों की आने वाली पीढ़ी में जो है पैर विलुप्त होते चले गए, ठीक है, यानी एवोल्यूशन के समय हुआ ये एवोल्यूशन, ठीक है। जैव विकास के संदर्भ में जो है सांपों में अंगों का लोप होने को स्पष्ट, ये अंगों का उपयोग अनुपयोग के नियम, ठीक है। ये टेंथ में जो है सब दे रखा है, अगर Biology पढ़ी होगी तो। चलिए फिलहाल याद रखिएगा, इस तरह से एग्जाम्पल बनाकर ही पूछेगा। अंगों का उपयोग तथा अनुप्रयोग किससे संबंधित है, ऐसे ही पूछ लेगा। तो लैमार्क से संबंधित है, ठीक है, सांपों का एग्जाम्पल देकर समझाया उन्होंने। तो बीस प्रश्न थे ये। एक थंबनेल पर प्रश्न है डायनासोर से रिलेटेड, उसका उत्तर है मीसोजोइक सरीसृप है डायनासोर, ठीक है। चलिए बीस प्रश्न हैं, इनकी प्रैक्टिस एक बार कर लीजिएगा। धन्यवाद।